BA part two यानी कि आर्ट्स वाले बच्चों का रिजल्ट जो है 20 घंटे पहले ही प्रकाशित किया जा चुका है, परंतु आप में से किसी कोई भी छात्र ने अभी तक रिजल्ट नहीं देखा। आखिर आप लोग गलती कहाँ कर रहे हैं रिजल्ट देखने में, वो सारा कुछ मैं यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग के साथ दिखाने वाला हूँ। वहीं बात कर ले B A B S C B com part three वाले बच्चे। जी हाँ दोस्तों, आप लोग सुबह से इंतज़ार कर रहे हो अपने रिजल्ट का, तो इंतज़ार की घड़ी खत्म हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कैसे आप अपना रिजल्ट सेकंडों में देख पाओगे। जैसा कि दावा किया जा रहा है bnmu प्रशासन के द्वारा कि इस बार जो है रिजल्ट काफ़ी बम्पर रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस बार जो है अधिकांश विद्यार्थी जो है पास कर गए हैं, वही कुछ अधिकांश विद्यार्थी जो है फर्स्ट डिवीजन हुए हैं, परंतु यहाँ पर कुछ विद्यार्थियों का दावा यह है कि हम अपना रिजल्ट नहीं देख पाए। तो आप गलती कहाँ कर रहे हो, रिजल्ट देखने में आप गलती कहाँ कर रहे हो, वो सारा कुछ मैं बताऊंगा। सबसे पहले मैं पीडीएफ, जी हाँ दोस्तों, रिजल्ट का पीडीएफ डाउनलोड करके बताऊंगा कैसे आप अपना पीडीएफ डाउनलोड कर पाओगे ऑफलाइन मोड में। इसके बाद मैं आगे की बात करूँगा। सबसे पहले मैं आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का तरीका बताता हूँ। पार्ट टू और पार्ट थ्री वाले बच्चे अंत तक बने रहो, वीडियो को स्किप मत करना। जैसा कि आप सभी छात्रों को पता होना चाहिए, आप लोगों का रिजल्ट जो है ऑफलाइन मोड में प्रकाशित किया गया, तो हम लोग पीडीएफ डाउनलोड करने का काम करते हैं। तो सबसे पहले आपको गूगल पर जाना है। गूगल पर टाइप क्या करना है आपको, टी डब्ल्यू एस रिजल्ट। जी हाँ दोस्तों, टी डब्ल्यू एस रिजल्ट आपको टाइप करना है। फिर इसके बाद आपको क्या कर देना है, सर्च कर देना है। एक बार फिर से देख सकते हो आप सभी, टी डब्ल्यू एस रिजल्ट आपको टाइप करना है, फिर से सर्च कर देना है। जैसे कि मैंने, अम, पिछले बार आपने वेबसाइट विजिट किया, आप अपना रिजल्ट नहीं देख पाए थे, परंतु अब देख पाओगे क्योंकि अब जो है कार्य कर रहा है। जी हाँ, वर्किंग प्रोसेस। यहाँ पर आपको टी डब्ल्यू एस रिजल्ट पर क्लिक कर देना है। फिर आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे स्क्रॉल करते जाना है। जी हाँ दोस्तों, रिजल्ट वाले सेक्शन में आपको जाना है। जैसे कि BA part two आर्ट्स वाले बच्चों ने अभी तक अपना रिजल्ट नहीं देखा, तो आपको क्या करना है, BA part टू पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल कर देना है। जी हाँ दोस्तों, नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको क्या करना है, टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि टेलीग्राम में बहुत सारे आपके सर लोग भी जुड़े हुए हैं, आप अपने सर से कोई भी सवाल कर सकते हो। तो यहाँ पर BA part two आर्ट्स वाले बच्चे क्या करेंगे, वो अपना जो है यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक करेंगे और अपना रिजल्ट देख पाएंगे। तो आप लोग को डाउनलोड पर क्लिक करने के बाद ऑफलाइन मोड में पीडीएफ के फॉर्मेट में आपको अपना रिजल्ट देखने को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, मैं डाउनलोड करके भी बताऊंगा। पहले मैं बात कर लूँ यहाँ पर BA BSc BCom part three वाले बच्चे की भी। जी हाँ दोस्तों, इसका भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट देखने को मिल रहा था, सर आप कहीं झूठ तो नहीं बोल रहे हो? नहीं, मैं झूठ नहीं बोल रहा। यानी कि bnmu के द्वारा कहा गया है कि bnmu यानी कि पार्ट थ्री वाले बच्चों का रिजल्ट जो है आज प्रकाशित कर दिया जाना है। तो आप लोग को क्या करना है, टी डब्ल्यू एस रिजल्ट जाके सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, टी डब्ल्यू एस रिजल्ट पर जाना है। इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, नीचे स्क्रॉल कर देना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर रिजल्ट वाले सेक्शन में जाना है, bnmu part three result पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही फिर आपको नीचे स्क्रॉल करने जाना है। फिर आप जो है यहाँ पर आ, क्या कहते हैं, रिजल्ट वाले सेक्शन पे आपको फिर से जाना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर जो है आप अपना रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हो। और फाइनली बात मैं आप सभी को ये बता दूं, इस बार जो है रिजल्ट जो ऑफलाइन मोड में दिया गया है, ठीक है, पीडीएफ के फॉर्मेट में आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आप सभी छात्रों से मेरा नम्र अनुरोध है, यदि आपको रिजल्ट डाउनलोड करने में किसी तरह की दिक्कतें आ रही है तो टेलीग्राम ज्वाइन करो, मैं आपको स्पेशली जो है जो भी सब्जेक्ट का चाहिए पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करवाऊंगा।